फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है Rizwan designs डॉट कॉम पर। आज के इस photoshop के क्लास नंबर 67 में हम लोग सीखने वाले हैं किसी भी इमेज के background को कैसे चेंज करते हैं। इमेज के background को चेंज करने के लिए कई ऑप्शंस है, उसमें से कुछ चीज़ों को आज डिस्कस करूंगा और जो बचा रहेगा उसको नेक्स्ट tutorial में। तो आइए सीखते हैं इसको कैसे चेंज करना चाहिए। यहाँ पर हमने सैंपल के लिए दो इमेजेस ले रखा है, आप देख रहे हैं ये एक इमेज है और दूसरी ये है। ये दोनों टफेस्ट इमेज है। अगर आप इस तरह के इमेजेस के background को आसानी से हटा लेते हैं तो आप किसी भी इमेज के background को हटाने में कामयाब हो जाएंगे। photoshop में कई ऑप्शंस हैं कि आप किसी इमेज के background को चेंज कर सकते हैं। उसमें से आप सबसे पहले यहाँ पर देखें background eraser tool है, ये जो हमने छोड़ दिया था। तो background eraser tool का प्रॉपर यूज़ क्या है इसके बारे में आज हम लोग डिटेल से जानेंगे। तो यहाँ से हम लोग सेलेक्ट करते हैं background eraser tool. सबसे पहले आप एक काम करें कि इसकी एक कॉपी ज़रूर बना लीजिए। इसकी कॉपी होने के बाद आप इसके नीचे एक लेयर ओपन करके कोई भी एक कलर आप इसमें फिल कर लीजिए, ताकि जब आप ऊपर वाले इमेज के background को चेंज करें तो आपको पता होना चाहिए कि आपका वर्क प्रॉपर हो रहा है या नहीं। बहुत ही डीप में हम लोग समझेंगे, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा और समझिएगा। जैसे इसके नीचे हमें एक न्यू लेयर ओपन कराना है, उसके लिए हम लोग यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर पर जाएंगे, सॉलिड कलर पर जाएंगे और यहाँ से कोई भी एक कलर फिल कर लेंगे। जैसे ये कलर हमने फिल कर लिया और इस लेयर को इसके नीचे डाल देंगे। यहाँ पर मैं चाहता तो नॉर्मल सिंगल लेयर लेने के बाद भी इसमें कलर फिल कर सकते थे ऐसे, लेकिन हमने ये काम इसलिए नहीं किया क्योंकि अगर आप सॉलिड कलर फिल करते हैं तो बाद में आप कभी भी इस पर डबल क्लिक करके कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं। प्रीमियम क्लास का मतलब ही होता है कि आपको हर एक चीज़ को डिटेल से समझना है। अब उसके बाद हम लोग टारगेट लेयर पर जाएंगे। टारगेट लेयर हमारा वो है जिसके background को चेंज करना है। तो टॉप लेयर पर आने के बाद यहाँ से हमने background eraser tool पहले से सेलेक्ट करके रखा है। जब भी आप किसी टूल को सेलेक्ट करते हैं तो आपको ऊपर इसकी प्रॉपर्टी मिलती है। तो background eraser tool की भी यहाँ पर सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। इन सभी प्रॉपर्टी को एक एक करके समझेंगे। देखिए, तो यहाँ पर जो सबसे पहली प्रॉपर्टी है उसका नाम है सैम्पलिंग कॉन्टिन्यूअस। ये देख सकते हैं आप, इस पर जब जाएंगे तो इसके नीचे लिखा आएगा सैम्पलिंग कॉन्टिन्यूअस और इस बीच वाले में है सैम्पलिंग वंस और इस लास्ट वाले में है सैम्पलिंग background स्वैचेस। अब तीनों का मतलब समझिए। पहली वाली प्रॉपर्टी का मतलब ये हुआ कि अगर आप किसी कलर को सैंपल करके उसको डिलीट करते हैं तो एक बार सैंपल करने के बाद उसी को कंटिन्यू डिलीट करता हुआ आगे बढ़ेगा। Background eraser tool का मतलब ही होता है कि किसी कलर को डिलीट करना या किसी पिक्सल को डिलीट करना।
तो अगर हम लोग इसके पहले वाले प्रॉपर्टी को सिलेक्ट करते हैं तो इसका फ़ायदा या नुकसान ये होगा कि आप जब एक बार क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे तो उसी कलर को ये डिलीट करेगा इस तरह से। आप ऊपर जाएंगे तो इसके इमेज को भी डिलीट कर देगा, ये देख सकते हैं। यानी कि इसके जैसा कलर जहाँ जहाँ मिलेगा उन सभी को ये डिलीट कर देगा। तो आपको बचते हुए डिलीट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर background को चेंज करना थोड़ा सा टफ हो जाएगा अगर आप इस प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करेंगे तब। दूसरी प्रॉपर्टी में यहाँ पर जो सैम्पलिंग वंस का ऑप्शन है, इसका मतलब ये होता है कि अगर आपने एक बार बीच में क्लिक किया है, आपको इस ब्रश के बीच में प्लस का आइकन दिख रहा होगा। इस प्लस के आइकन पर जब आप क्लिक करते हैं तो इसके नीचे का जो कलर होता है एग्जैक्टली उसी को ये सिलेक्ट करता है। तो अगर हमने इस पर क्लिक किया तो इसके जैसे कलर को ये सिलेक्ट कर लिया है और एक बार जो सिलेक्ट किया है उसी को डिलीट कर रहा है। दोबारा मुझे डिलीट करने के लिए फिर से क्लिक करना पड़ेगा। ये देखिए, यानी जितने बार मैं क्लिक करता जाऊंगा वो अपने जैसा कलर को सिलेक्ट करेगा और डिलीट करता हुआ आगे बढ़ेगा। ये देखिए, तो इससे फ़ायदा ये होता है कि आप जहाँ जहाँ क्लिक करेंगे ये सिर्फ उसके जैसे कलर को ही एक बार पिक करेगा और उसको डिलीट करेगा। तो इससे आपको चेंज करने में थोड़ी आसानी हो जाती है। अब उसके बाद यहाँ पर लास्ट वाले ऑप्शन को देखते हैं। लास्ट वाले ऑप्शन में बताया गया है background स्वैचेस। Background स्वैचेस का मतलब होता है कि आप अपने इस background कलर पर, यहाँ पर दो कलर है, फोरग्राउंड और background, आप अपने background कलर पर क्लिक करें और यहाँ से कोई भी एक कलर का स्वैचेस बना लें। जैसे अगर हमने इस पर क्लिक करके ये स्वैचेस बना लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पर स्वैचेस बन गया है। यहाँ पर पॉइंट सैंपल भी है, यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन भी है। अगर मैं चाहूँ तो एवरेज करके सैंपल बनाऊँ, यहाँ पर क्लिक करके कहीं पर भी क्लिक करके मैं सैंपल बना सकता हूँ। जो सैंपल आप बनाएंगे वही background कलर बन जाएगा। और उसके बाद इसको सेलेक्ट करने के बाद जब आप डिलीट करेंगे तो जो background में कलर आपने सेलेक्ट किया है उसके जैसे कलर को ही ये डिलीट करेगा। तो इन तीनों प्रॉपर्टी का जो एग्जैक्ट मतलब था वो आपको समझ में आ गया होगा। अब आप पूछेंगे कि तीनों में से कौन बेहतर है, किसे यूज़ करना चाहिए, तो यहाँ पर सिंपल सा आंसर ये है कि आप चाहें, अगर आपको कॉन्फिडेंस है अलग-अलग टूल्स पर प्रैक्टिकल करने की, तो आप तीनों को अच्छे से प्रैक्टिकल कीजिए और जिस पर आपको ज़्यादा कमांड हो जाए उसी को आप बार-बार यूज़ करेंगे। लेकिन मेरा सजेशन होगा कि अगर आप सैम्पलिंग वंस यानी सेंटर वाले को सिलेक्ट करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है लिमिट्स। लिमिट्स के अंदर आपको तीन ऑप्शंस दिए गए हैं, डिसकॉन्टिगुअस, कॉन्टिगुअस और फाइंड एजेस। डिसकॉन्टिगुअस का बेसिक मतलब होता है अलग-अलग किया हुआ, यानी कि इसमें जो भी पिक्सल्स हैं उन सभी पिक्सल्स को ये अलग-अलग समझेगा और उसके बाद ये डिलीट करेगा।
और अगर आप कॉन्टिगुअस रखते हैं, इसका मतलब होता है मिला हुआ, यानी सभी पिक्सल्स को ये एक जैसा समझेगा कॉन्टिगुअस। जैसे मैं यहाँ पर जूम करके आपको दिखाता हूँ, आपको तब समझ में आएगा कि क्या कहना चाह रहा हूँ। एग्जैक्टली आप देखेंगे तो यहाँ पर जो कलर है वो वाइट है और यहाँ पर डार्क ग्रीन है और यहाँ पर देखेंगे तो कुछ ग्रे कलर है। अगर आप डिसकॉन्टिगुअस रखेंगे, इसका मतलब ये है कि इस वाइट को ये अलग समझेगा, इसको अलग समझेगा ग्रे को, और इस डार्क कलर को अलग समझेगा, अलग-अलग किया हुआ। और अगर आप कॉन्टिगुअस रखेंगे तो इसका मतलब ये है कि ये सभी को एक ही ऑब्जेक्ट का हिस्सा समझेगा, वाइट हो, ग्रे हो, डार्क ग्रीन हो या कोई भी कलर हो, इन सभी को एक समझते हुए डिलीट करेगा। और अगर आप फाइंड एजेस रखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि जहां पर इसको एज मिल जाएगा अलग कलर का, जैसे मैं वाइट यहां से डिलीट कर रहा हूं और जैसे ग्रीन इसको मिलेगा तो वहां जाकर रुक जाएगा। जैसे मैं फाइंड एज का एक एग्जांपल ले रहा हूं, यहां से डिलीट करके आगे बढ़ रहा हूं तो देखिए आगे बढ़ते हुए यहां पर रुक जा रहा हूं। जैसे आपको एक कलर मिल रहा है हेयर का अलग, जैसे ही कोई अलग कलर मिलेगा ये जाकर वहां रुक जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर आप यहां से रखेंगे कॉन्टिगुअस तो देखिए क्या होगा, यहां से ये डिलीट करते हुए आगे का भी कलर डिलीट कर रहा है, लेकिन बीच में जो दूसरा कलर यानी इससे अलग कलर मिल रहा है उसको वो डिलीट नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी कलर को अगर आपने सैंपल किया और उसको डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं, बीच में कोई एक हेयर आता है और उसके बाद फिर से वही कलर है, तो बीच में हेयर को डिलीट ना करके आगे के कलर को डिलीट करेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये डिलीट हुआ है और आगे का कलर डिलीट हुआ है, लेकिन बीच में हेयर डिलीट नहीं हुआ है। तो अगर आप यहाँ से रखेंगे कॉन्टिगुअस तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, लेकिन अगर आप डिसकॉन्टिगुअस रखेंगे तो इसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि अगर आप यहाँ से डिलीट करके आगे बढ़ रहे हैं तो जो हेयर का एज है उसको वो मैक्सिमम डिलीट करने की कोशिश करेगा, इस तरह से मैक्सिमम डिलीट कर देगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैक्सिमम डिलीट ना हो, कम डिलीट हो, तो आप रखेंगे यहाँ से कॉन्टिगुअस। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं हेयर का जो एजेस है वो भी अच्छे से डिलीट हो जाए, तब आप रखेंगे डिसकॉन्टिगुअस। अभी तक आपने जो भी इस तरह की इमेजेस के background को चेंज किया होगा या डिलीट किया होगा तो आपको मिलता है कि हेयर के साथ-साथ जो background का कलर है वो भी कुछ-कुछ रह जाता है। वो इसीलिए रहता है कि आपके हेयर का जो एज है वो प्रॉपरली डिलीट नहीं हुआ था। तो हम लोग यहाँ से दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करके रख सकते हैं, डिसकॉन्टिगुअस या कॉन्टिगुअस। फिलहाल मैं रखता हूँ डिसकॉन्टिगुअस। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है टॉलरेंस। ये देखिए टॉलरेंस यहाँ पर 35% है। अगर मैं टॉलरेंस को पूरा बढ़ा देता हूँ तो ये कोई भी चीज़ को बाउंड्री नहीं समझेगा, सभी चीज़ को डिलीट करते हुए आगे बढ़ेगा।
इसके बीच में कोई भी बाउंड्री नहीं है, कोई भी हेयर नहीं है, चाहे वो डिसकॉन्टिग्यूअस हो या कॉन्टिग्यूअस हो। टॉलरेंस का मतलब ही होता है कि जहां पर आप क्लिक कर रहे हैं उससे मिलता जुलता कलर अगर आप है या नहीं है उसको कोई मतलब नहीं है। टॉलरेंस मैक्सिमम है तो सभी को डिलीट कर देगा। और जैसे ही आप टॉलरेंस को बिल्कुल कम कर देंगे, जैसे 3-4% हमने रखा और उसके बाद डिलीट किया तो प्रॉपर आपको रिजल्ट ही नहीं मिलेगा, इस तरह से पूरा डिलीट नहीं करेगा। तो डिलीट करने से पहले ही आपको टॉलरेंस सेट कर लेना पड़ेगा। अगर आप इसको सेट नहीं करेंगे तो बाद में ये दिक्कत करेगा। जैसे इसको मैं 35% पर था, मैं इसको आगे बढ़ाकर देखता हूँ कैसा रिजल्ट आता है। डिसकॉन्टिग्यूअस ही है यहाँ पर और इस तरीके से मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ये देखिए, तो इसमें मैक्सिमम डिलीट कर रहा है तो इसको थोड़ा कम करेंगे इस तरह से। ये देखिए, इसमें भी अगर ये ज़्यादा डिलीट कर रहा है तो आप डिसकॉन्टिग्यूअस की जगह पे कॉन्टिग्यूअस रख सकते हैं। कॉन्टिग्यूअस में टॉलरेंस थोड़ा सा बढ़ा भी देंगे तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ये देखिए, आपको रिजल्ट अच्छा ही मिलेगा। तो फिलहाल हम लोग रखते हैं डिसकॉन्टिग्यूअस और टॉलरेंस यहाँ पर रखते हैं 35, इससे ज़्यादा नहीं रखते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है प्रोटेक्ट फोरग्राउंड कलर। अगर आप अपने इमेज का कोई एक कलर फोरग्राउंड में रख लेना चाहते हैं जिसको वो प्रोटेक्ट करके रखे, तो आप यहाँ से क्लिक करेंगे और जो हेयर के आउटसाइड का कलर है उसका एक सैंपल बना लीजिए। जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करके इसका एक सैंपल बना ले रहा हूँ। सैंपल चूंकि वाइट कलर का ही है तो मैं वाइट का ही सैंपल रखूँगा इस तरह से और ओके कर लेंगे। अब इसका फ़ायदा होगा कि जहाँ जहाँ इसको मैक्सिमम वाइट मिलेगा ये डिलीट नहीं करेगा। अब देखिए यहाँ पर हम लोग आसानी से डिलीट कर पाएंगे। इस तरीके से क्लिक करेंगे और डिलीट करते हुए आगे बढ़ेंगे। ये देखिए, अब ऊपर ऊपर का हिस्सा डिलीट हो चुका है। नीचे डिलीट करने के लिए आप पेन टूल का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिलहाल मैं इसी से कर लेता हूँ, लेकिन आपको यूज़ करना है पेन टूल, ध्यान रखें। अब ये background eraser tool use कर लेने के बाद आगे जो भी डिलीट करना है उसके लिए आप नॉर्मली लासो टूल लेंगे और इसका सिलेक्शन कर लेंगे। यानी कि ये जो ऑरेंज कलर आपको दिख रहा है इसके ऊपर ऊपर आप नॉर्मली सिलेक्शन करते हुए आगे बढ़ जाएं। पेन टूल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर यहाँ पर इरेजर टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से सिलेक्शन करें और सिर्फ डिलीट करना होगा आपको और कुछ नहीं। ये देखिए सिलेक्शन हमने कर लिया। सिलेक्शन को कंट्रोल शिफ्ट आई से इन्वर्स करेंगे और अपने कीबोर्ड से डिलीट प्रेस करेंगे। ये देखिए डिलीट हो चुका है इस तरह से, और ऐसे करके background चेंज करेंगे। लेकिन ये अभी प्रॉपर वर्क नहीं हुआ है, इसमें बहुत सारा काम बाकी है। उसके लिए आपको इसकी एक कॉपी और बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। ये कॉपी बना लीजिएगा और इसको ऊपर में ऐसे रख करके आप फिलहाल कंट्रोल प्रेस करेंगे और टॉप वाले लेयर के थंबनेल पर क्लिक करेंगे। इससे इसका सिलेक्शन हो जाएगा और ऊपर वाले लेयर को आप डिलीट कर लीजिए।
इस लेयर पर रहते हुए लेयर मास्क लेंगे। ये लेयर मास्क हो गया। अब उसके बाद ऑल्ट प्रेस करके इस थंबनेल पर क्लिक करेंगे, इससे इन्वर्स लेयर मास्क हो जाएगा और जहां जहां पर ये ग्रे कलर दिख रहा है इसको आप हटा सकते हैं। हटाने के लिए आप ब्रश टूल लीजिए, यहाँ से आप ओवरले रखेंगे। ओवरले रखने से फ़ायदा ये होगा कि जो 50% से कम वाइट होगा उसको वाइट कलर से डिलीट करेंगे और जो 50% से ज़्यादा होगा उसको ब्लैक कलर से करेंगे। बहुत ही इजी सिंपल तरीका है कि आप जैसे यहाँ पर हमने ब्लैक रखा हुआ है, इसको मैं पेंट करना चाहूँगा तो ये पेंट नहीं होगा, आप देख सकते हैं, लेकिन जो ग्रे है वो पेंट हो रहा है। और अगर मैं वाइट ऊपर कर देता हूँ और ब्लैक को डिलीट करने की कोशिश करूँगा तो ये डिलीट नहीं होगा, लेकिन इस पर अगर हम लोग कर देते हैं तो ये ज़रूर काम करेगा। उसी तरह से अगर हमने ब्लैक को ऊपर रखा और यहाँ पर इस तरह से पेंट करूंगा तो देखिए 50% से जो भी कम था वो डिलीट ऑटोमेटिकली हो रहा है। तो बाहर बाहर जो एजेस रह जाता है उसको आप ऐसे करके हटा सकते हैं, ये देखिए। और यहाँ पर भी कुछ है, इसको भी मैं हटा देता हूँ। बहुत ही सिंपल तरीका है, यहाँ पर भी आप हटा लीजिए ऐसे। अब ये जहाँ जहाँ पर रह गया वाइट कलर को ऊपर कीजिए और इसको अच्छे से पेंट कर लीजिए। इसको अच्छे से पेंट करेंगे तो आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। यहाँ पर कुछ ज़्यादा दिख रहा है तो ब्लैक कलर को फोरग्राउंड बनाने के बाद इसको भी हटा लीजिए। ध्यान रखेंगे कि इस फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर को टोगल करने के लिए यानी कि ऊपर नीचे एक्सचेंज करने के लिए आप कीबोर्ड से शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं एक्स। आप एक्स प्रेस करेंगे तो ये देखिए फोरग्राउंड और बैकग्राउंड चेंज हो रहा है आसानी से ऐसे। तो मैं ब्लैक कलर को ऊपर रखूंगा और इसको आसानी से ऐसे करके डिलीट कर लेंगे। ये देखिए पूरी तरह से डिलीट हो जाने के बाद दोबारा हम लोग ऑल्ट प्रेस करके इस पर क्लिक करेंगे, ये बैकग्राउंड हट चुका है। एक तो ये ऑप्शन था कि आप background eraser tool को कैसे यूज़ करेंगे। अभी आने वाले एक दो tutorial और भी मिलेगा जिससे आप एडवांस लेवल पे इन चीज़ों को यूज़ कर पाएंगे। फिलहाल इसी में एक चीज़ और है उसको बताना चाहूँगा। इन दोनों को डिलीट करने के बाद वो बहुत ही सिंपल है, आप 3 से 4 मिनट में इस तरह की इमेजेस को आसानी से हटा सकते हैं। देखिए क्या करेंगे, आपको लासो टूल लेना है या पेन टूल, किसी भी टूल से आप एक रफ सिलेक्शन बना लीजिए। फिलहाल मैं पेन टूल से ही रफ सिलेक्शन बनाना चाहूँगा। आप लोगों को बार बार मैंने कहा कि आप पेन टूल का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखिए हमने पेन टूल का ही यूज़ करना शुरू किया है और आप भी पेन टूल का ही यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर जो हेयर है इसको आप रफ सिलेक्शन करेंगे, बाहर बाहर, आपको एग्जैक्ट सिलेक्शन नहीं करना है।
ये आउटसाइड सिलेक्शन आप कर लीजिए। जहाँ पर ये बॉडी पार्ट आएगा वहाँ पर आप पेन टूल को अच्छे से यूज़ करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने सिलेक्शन बना लिया। सिलेक्शन बन जाने के बाद आप राइट क्लिक करेंगे इस तरह से और मेक सिलेक्शन कर लेंगे। मेक सिलेक्शन करने के बाद आप फेदर यूज़ करेंगे। फेदर आप एक दो पिक्सल यूज़ कर सकते हैं। इमेज की साइज़ अगर बहुत बड़ी है तो फेदर आप तीन या चार पिक्सल यूज़ कर सकते हैं। इमेज की साइज़ छोटी है तो आप कम फेदर यूज़ करेंगे। फिलहाल मैं एक पिक्सल फेदर यूज़ करूँगा और यहाँ से ओके कर लेंगे। अब जैसे ही आप सिलेक्शन बनाते हैं और किसी सिलेक्शन टूल पर रहेंगे तो यहाँ पर आपको Refine Edge का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप पेन टूल पर रहेंगे तो Refine Edge का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये भी एक background इरेज करने का सबसे अच्छा ऑप्शन माना जाता है। तो जैसे ही मैं किसी सिलेक्शन टूल पर जाता हूँ, ये देखिए Refine Edge मिलने लगा। लासो टूल पर जाऊँगा, इसमें भी मिल जाएगा। क्विक सिलेक्शन टूल पर जाऊंगा, यहाँ भी मिल जाएगा। यानी किसी भी सिलेक्शन टूल पर आप रहेंगे तो आपको Refine Edge मिल जाएगा। और इस पर आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से रेडियस थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। यहाँ से रेडियस आपने बढ़ा लिया। रेडियस बढ़ा लेने के बाद आप इसी ब्रश टूल पर रहेंगे। ये Refine Edge के बारे में और भी एक tutorial आप लोगों को मिलेगा, तो आप इस पर परेशान ना हो। इस पर बहुत ही डिटेल एक क्लास आपको देने वाला हूँ। हाँ, अगर आप photoshop सीसी यूज़ कर रहे हैं तो Refine Edge की जगह पे आपको मिलेगा सेलेक्ट एंड मास्क। दोनों का एक ही मतलब होता है, बिल्कुल अलग-अलग नहीं है, तो आप परेशान ना होंगे। अब उसके बाद देखिए जो हिस्सा हमारा सेलेक्ट नहीं हुआ था उसको सिर्फ पेंट करना है। पेंट करने के बाद ये कैसे आसानी से हट जाएगा, ये देखिए इस तरह से मैं पेंट कर रहा हूँ। ये कौन से टेक्निक को यूज़ करेगा ये आपको समझना चाहिए। यहाँ पर एक्चुअली ये मशीन लर्निंग का एक टॉपिक होता है जिसको ये फॉलो करके डिलीट करता है। अब देखिए ये आसानी से हट गया है। इसलिए हट गया था क्योंकि हमने बाहर का जो एरिया सेलेक्ट किया है, यानी जो डिलीट किया है, उसमें जो मैक्सिमम कलर है उसी कलर को ये डिलीट किया है, आपके ओरिजिनल कलर को डिलीट नहीं किया है। अब ये देखिए हट जाने के बाद आपको सिर्फ स्मूथनेस को बढ़ाना है, एक दो परसेंट यहाँ से बढ़ा लेंगे। फेदर को आप एक दो पिक्सल डाल देंगे यहाँ से, और यहाँ से आप कॉन्ट्रास्ट को भी बढ़ा सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ क्योंकि आने वाले क्लास में इस पर काफ़ी डिटेल से बताऊँगा। लेकिन यहाँ पर आपको ये जो डीकंटेमिनेट कलर्स है इसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद इसके 50% से बढ़ा करके थोड़ा सा आप 52, 53 कुछ ना कुछ आप कर लें, 55 मैं कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर कैसा रिजल्ट चाहिए वो आप डिसाइड कर सकते हैं। New layer with layer mask चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ से ओके करूँगा।
अब ये देखिए लेयर मास्क के साथ हमारे पास रिजल्ट आ चुका है। अब अगर आपको कुछ रिजल्ट चेंज करना है तो आप ऑल्ट प्रेस करके इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ ठीक से नहीं हुआ है। ये देखिए ठीक से नहीं हुआ है। इसको हटाने के लिए 50% से कम वाइट है तो वही ब्रश टूल आप सेलेक्ट करेंगे, ओवरले रखेंगे और इसको डिलीट कर सकते हैं आसानी से। ये देखिए बहुत ही ईजिली इसको मैं डिलीट कर पाऊँगा। ये देखिए यहाँ भी रह गया था, यहाँ भी कुछ है, इसको भी ये। अब उसके बाद ये अंदर का जो हिस्सा है वाइट कलर को ऊपर करके इसको अच्छे से आप पेंट कर लीजिए ताकि आपको रिजल्ट अच्छा मिल सके। अब दोबारा आप ऑल्ट प्रेस करके इस थंबनेल पर क्लिक करेंगे, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ये देखिए इसके नीचे कोई भी कलर आप डाल सकते हैं। यहाँ से हमने कोई भी एक कलर लिया, ये देखिए, और इसको मैं नीचे डाल देता हूँ ऐसे। उसी तरह से अगर इस इमेज की बात करता हूँ तो इसमें भी आप वही कर सकते हैं। लासो टूल से जैसे हमने एक रफ सिलेक्शन बनाया, रफ सिलेक्शन बनाने के बाद आप सिर्फ यहाँ पर Refine Edge यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए सिलेक्शन हो गया। सिलेक्शन होने के बाद Refine Edge, इस ब्रश को सेलेक्ट करके रखेंगे, रेडियस को थोड़ा सा बढ़ाएंगे और उसके बाद इसको पेंट कर देंगे ऐसे। ये देखिए पेंट हमने किया और पेंट करते के साथ background ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं, इसको चेक करेंगे और यहाँ से ओके कर लेंगे। ये देखिए background आसानी से हट गया है। इसके नीचे कोई भी कलर आप डाल सकते हैं। तो अगर आप background eraser tool और Refine Edge इन दोनों पर मास्टरी कर लेते हैं तो किसी भी तरह के background को हटाना आपके लिए चुटकी का काम होगा। इस पर और भी क्लास दूंगा, तो अभी आप इस पर प्रैक्टिकल कीजिए। और प्रैक्टिकल ऐसे नहीं कि एक दो इमेजेस पर आपने कर लिया, आपको कम से कम 10 से 15 इमेजेस इस तरह से निकालने होंगे और उन सभी को आसानी से और उन सभी के background को चेंज कीजिए। Background को चेंज करने के बाद कुछ और भी ऑप्शंस किया जाता है जिसको हम लोग नॉर्मली कहते हैं कलर ग्रेडिंग या कलर मैच। तो उन चीज़ों पर भी ट्यूटोरियल्स लेकर आने वाला हूं, तो उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो आज की इस क्लास में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में और चीज़ों को लेकर आऊँगा। और ध्यान रखें फिल्टर में इसके बाद जो डिस्टॉर्ट रह गया है, यहाँ से हम लोग डिस्टॉर्ट पढ़ने वाले हैं। बीच में हमने Refine Edge को इसलिए लाया था क्योंकि ये थियोरेटिकल ज़्यादा हो रहा था, आपको बीच में कुछ ना कुछ ऐसा होमवर्क मिलना चाहिए था जिससे आप काम आसानी से करते रहें। तो डिस्टॉर्ट पढ़ाऊँगा और फिर बीच में आपको कुछ डिज़ाइन पढ़ाऊँगा। तो इस तरीके से हम लोग फिल्टर और मेनूज भी पढ़ते चलेंगे और डिज़ाइन भी देखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.